How to fix YouTube can't be updated problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपका जो यूट्यूब है अपडेट नहीं हो पा रहे, ठीक है यार, फिर आप अपडेट करने की कोशिश करें लेकिन यूट्यूब जो है आप अपडेट नहीं कर पा रहे, अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी इशू है, तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और दोस्तों, जब अपडेट करने की बहुत ज़रूरत पड़ जाती है यूट्यूब को, तब दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको अगर आ जाते हैं तो आप ना ही यूट्यूब को चला पाओगे और ना ही आप अपडेट भी कर पाओगे, ठीक है। तो दोनों तरफ से आपको प्रॉब्लम आ जाते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखें, प्रॉब्लम को फिक्स कीजिए, ठीक है। मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ। अगर यूट्यूब पे अपडेट आया हुआ है, अपडेट आपको करना ही होगा ऐसा कुछ बता रहे, और आपका यूट्यूब ओपन नहीं हो पा रहा है और आप अपडेट करने के लिए भी जाते हैं लेकिन अपडेट भी नहीं हो पा रहा है, ठीक है। इन सिचुएशन पे भी आपको क्या करना है, एक मैं आपको आसान सा सॉल्यूशन बता देता हूँ, उसको फॉलो करके Problem Solved कर सकते हैं। बात आते हैं अपडेट ना करने पर, आ, ना होने का प्ले स्टोर में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करके सॉल्यूशन हम डायरेक्टली देख लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो डिस्क्रिप्शन आप चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो एक चीज़ ध्यान पे रखिए, इंटरनेट कनेक्शन वो सही होना चाहिए। साथ ही साथ आपका जो यहाँ पर दोस्तों, आ, प्ले स्टोर है, ठीक है, वो भी अपडेट करके यूज़ करें। तो आप दोस्तों प्ले स्टोर के थ्री लाइंस पर क्लिक करें, सेटिंग पर जाए और सेटिंग पर जाके दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है नीचे में, अ, प्ले स्टोर वर्जन के अंदर पे, ठीक है। तो प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों आप सिंपली वर्जन पे टैप करें। एक बार टैप करने से दोस्तों प्ले स्टोर में अपडेट आया हुआ है तो वो खुद ब खुद अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद दोस्तों एक बार ट्राई करके देखें, Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। अगर इससे Problem Solved हो जाता है तो ठीक है। अभी भी आप अपडेट नहीं कर पा रहे प्ले स्टोर को, आई मीन, आपके यूट्यूब को, ठीक है। आपने प्ले स्टोर अपडेट करके देखा फिर भी यूट्यूब अपडेट नहीं हो रहा है, तो सेटिंग पर जाए, स्क्रॉल डाउन करके एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाके ऐप मैनेजर को ओपन करें। यहाँ पे आपको ऐप मैनेजर, मैनेज ऐप या फिर ऐप, अ, मैनेजमेंट या फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन मिलेगा, तो उसी को चेक करके आपको यहाँ पर आना है, क्योंकि दोस्तों हर एक डिवाइस पर आपको पता होगा सेटिंग थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो अभी हमें कहाँ पर जाना था, प्ले स्टोर, ठीक है। हम यहाँ पर थोड़ा सा दूर आ गया, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और कर दीजिए फोर्स स्टॉप ओके। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज पर जाए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके करें। उसके बाद परमिशन पर जाके इसका थोड़ा बहुत परमिशन रहेगा, बस उन्हीं को अलाउ करना है, ठीक है। तो परमिशन से यहाँ पर आपका अलाउ होना चाहिए, ठीक है, तो ये सारे परमिशंस अलाउ होने के बाद बैक कीजिए। अभी जाइए गूगल प्ले सर्विस पर, उसमें जाके आपको करना है force stop, okay. Internal storage पर जाइए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके आपको ओके करना है। <clears throat> ओके वगैरह करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक करें। बैक करने के बाद इसका परमिशंस उनको अलाउ कर दीजिए। तो, तो बहुत सारा परमिशन है, थोड़ा सा आपको टाइम देके अलाउ करना होगा। उसके बाद दोस्तों डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए और चेक करके देखिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, अगर इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है। अगर इससे भी जो है Problem Solved नहीं हो रहा है तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया एक आसान सा सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा। अगर यूट्यूब अपडेट करने के लिए कह रहा है और आपका यूट्यूब ओपन नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप यूट्यूब को यहाँ पे सर्च करें और यूट्यूब को जाके फोर्स स्टॉप करके ओके कीजिए। इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर डेटा करके ओके कर दीजिए। ये करने के बाद आपको परमिशन जो है वो अलाउ करना होगा दोबारा से। तो सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद दोस्तों आप जो है डिवाइस को रिस्टार्ट करें। ठीक है, उसके बाद दोस्तों देख लीजिएगा आपका Problem Solved हो जाएगा और आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी इश्यू दोबारा से नहीं होगा। बाय एनी चांस अभी भी दोस्तों आप अपडेट नहीं कर पा रहे अपने यूट्यूब को, ठीक है, तो आप दोस्तों अपने प्ले स्टोर आई मीन आपके जो डिवाइस सॉफ्टवेयर है उनको अपडेट वगैरह करके देखिए तो उनसे काम बन जाएगा। और दोस्तों फ़िलहाल तो अपडेट ना करने का जो सॉल्यूशन मैंने आपको दिया है वो ट्राई कीजिए, आपका Problem Solved हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे प्ले स्टोर का जो डेटा वगैरह है उनको क्लियर करने के बाद दोस्तों पूरा Problem Solved हो जाता है। ठीक है, तो आप करके अपडेट कर सकते हैं अपने यूट्यूब को और उसके बाद Problem Solved हो जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको कहा था अगर यूट्यूब अपडेट मांग रहा है और अपडेट यहाँ पर आपको करना ही हो जाते हैं और आपका यूट्यूब जो है अपडेट नहीं कर पाते, ठीक है, तो उस वक्त दोस्तों आपको यूट्यूब का डेटा जो है क्लियर कर देना है और प्रॉब्लम फिक्स हो जाते हैं। बिना अपडेट किए ही आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो बस करके देखिए। तो आज के इस वीडियो पर बस इतने। इसके रिलेटेड पर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू आ जाते तो आप दोस्तों हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं। अगर प्ले स्टोर का आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप हमारे चैनल पर जाके चेक कीजिए, काफ़ी सारा आपको सॉल्यूशंस मिल जाएगा। प्ले स्टोर का तरह तरह के सॉल्यूशंस हमने दे रखा है, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.